नाजरीन, मैं हो कैसर रजा हुसेनी और आप देख रहे हैं सदाकत मीजने टरूख आईए आपको एक अहम ख़ब की तरफ मतवज़ देश का उज्जे बारा साल के एक लड़की के शरीर से कून बहना है अर्दिनगन हालत में वो एक कॉलोनी के बाहर खड़े होकर रोते हुए मदद मांती है सामने एक शक्स खड़ा है तिरुपती ड्रीम्स कॉलोनी के पास मौजूद वो शक्स लड़की की मदद नहीं करता आंसूस गीले चेहरे के साथ लड़की आगे बढ़ जाती है तकरीवन तीन घंटे में वो आट किलो मीटर की दूरी तै करती है जाहिर है इस बीच उसे कई लोग मिले होंगे लेकिन किसी ने उस बच्ची की मदद नहीं आखिकार लड़की तांडी आशुब के सामने से गुजरती है वहां मौजूद कुजारी बच्ची की हालत को देखकर उसकी मदद करते हैं फिर पुलिस को सूचना भी देते हैं पुलिस लड़की को जिला स्पताल लेकर जाती है वहां हालत बिगड़ने पर उसे इन दौर रेफर कर दिया जाता है यहां डॉक्टर्स बताते हैं कि लड़की के साथ रिक हुआ है लड़की का इलाज शुरूख हुआ डॉक्टर्स का कहना है कि बच्ची अब खत्रे से बाहर है पुरी घटना का मंगलवार को एक CCTV फुटेज सामने आया इस फुटेज ने हर किसी को जखचोर कर रख दिया हम वो हिस्सा तो आपको नहीं दिखा सकते जब लड़की एक शक्स के सामने मदद मांग रही है लेकिन हां ये जरूर दिखाएंगे कि मदद ना करने वाला शक्स कैसे उस लड़की के जाने के बाद भी घर के बाहर ख़़ा रहा चलिए अब हम आपको पुलिस, गवा, सरकार और विपक्ष यानि हर एंगल से इस पूरे घटना करम को सिलसलेवार तरीके से बताते और समझाते है 25 सितंबर के सुबह 3 बजे का एक खुटे सामयार जिसमें वो बच्ची स्कूल यूनिफॉर्म जैसे कबड़ों में सही सलामत दिख रही है और उजयन की तुरुपती ड्रीम्स कॉलोनी में जब बच्ची मदद बागने आती है तब सुबह के 6 बजे का वक्त था यानि इस बीच ही लड़की के साथ घटना हुई है अब आप तिरुपती ड्रीम्स कॉलोनी में रहने वाले उस ब्यक्ती से भी है जिससे उस बच्ची नजर आई तो मैंने उससे कूछा कि क्या हुआ तो उसने कुछ बतानी कोशिस करी लेकिन उसके भासा समझ में नहीं है उससे कहा क्यार एक बच्ची है जो बाहर है वो बाहर आए बाहर आने के बाद में जब देखा मैंने उनको उठाया और अंदर से बाहर आये जब सब वो यहां से आगे इकल चुकी थी हाला कि यह जणाब जो अंदर जाकर अपनी वाइफ को जगाने की कहानी सुना रही है वो कितने सची है वो आप खुद CCTV पूटेट में देख सकते हैं लड़की के जाने तक हुशक्स अपने घर के दरवाजे पर ही खड़ा रहता है अब आपको हम उस शफ्त से मिलवाते हैं जसने उस लड़की की मदद तुरंत उसे अपना उपरी वस्त दिया इससे अपने सेरेट को टगा तब तश्चाथ मैंने उसे जो मेरा आश्रम में स्वलपार बना था मैंने उसे बूच्छा कि भूब लग रही है उसने मुझे हां का है इसास कराया मैंने उसे बच्चे से क पूरी घटना को लेकर लड़की के बयान के आधार पर उजयन के सचन शर्मा ने क्या कुछ पताया पूलिस ने जो मामला कायम किया है 376 IPC और पॉसको एक में किया है इसमें गिरफतारी अभी नहीं की गई है पर बच्ची जब से उजयन आही है वो जिंजन के संपर्क में रही है खासकर चे घंटा जो उसका उजयन का समय है घटना से पहले का उन सभी से पूलिस पाई गए और उससे जब पूस्ताच में इसने बताए कि वो जो विक्टेम है उसके साथ कितनी देर तक था क्या-क्या बात हुई कैसे कैसे हुआ उसके अलावा उससे पहले भी जिस जिस से उसकी बातचीत बच्ची की हुई है उन सबको भी पूलिस ने अभी पूस्ताच क का नाम है वो सेम पाया गया था सतना कुलिस से कोपरेशन कोडिनेशन किया गया है और इसमें ये सत्यापित हो गया है कि वो सतना जिली एने वाली है क्योंकि मध्य प्रदेश में अगले कुछ महीनों में विधान सभाच्चनाव होने है ऐसे में इस मामले पर कॉंग्रेस न नावालिक बच्चियों के खिलाफ हुए दुशकर्म की संख्या सबसे ज्यादा मध्य प्रदेश में है। नहीं है मध्य प्रदेश की कानूं व्यवस्था और महिला सुरक्षा भाजपा के 20 साल के कुशाशन तंत्र में बच्चियां महिलाएं आदिवासी दलित कोई भी सुरक्षित नहीं है। नहीं के साथ साथ एक करोड रुपे की आर्थिक सहायता देने की भी मांगी है। हुई प्रदेश की ग्रिफ मंत्री नरोतम श्या ने पीड़ता की हालत की अपजीट देते हुए कॉंग्रेस को ही आड़े हाथ हो लिया है। जेन की प्रतीत नहीं हो रही है वो बच्ची बाहर की प्रतीत हो रही है। चुकि वो ठीक तरह से बता नहीं पा रही है अभी। इसलिए counselor लगाए गए है, child specialist लगाए गए है कि वो ठीक तरह से जवाब देते हैं। बच्ची आप कांग्रेस से साइड डिवेट के जरूवरत हो भी क्या आपको। और बच्चीयों के ऊपर इस प्रकार का क्रिक्त करने से मिश्चत रूप से हमारी भारत माता को आधात पहुच रहा है। इसलिए सरकार को प्रशासन को मजबूती के साइड खारवाई है। इस पूरे मामले पर राष्ट के बाल अधिकार संद्रक्षन आयो के अध्यक्षन प्रियंक कानूंगो ने एंपे पुलिस को नोटिस जारी करके जवाब मांगने की बात कही है। और जयान पुलिस में चार आरूपियों को हिरासत मिलिया है। लेकिन 24 और 25 स्थम्बर की दरमयानी रात उस मासूम के साथ क्या हुआ था। इसकी जांकारी तो पुलिस की जांच के बात ही सामने की ताज़ा आपडेट के लिए देखते रहे हैं सदाकत नीज नेटवर्क बहुजब दिन हाजिर होंगे सब्सक्राइब के साथ तब तक हमें इजादे कीजिए अपना और अपनों का ख्याल रखिए सदाकत अखबार सिर्फ अखबार ही नहीं आपका दोस्त भी है इसे पढ़िए और दोस्तों को भी पढ़वाएए ताज़ा अपडेट के लिए देखते रहे हैं सदाकत नीज नेटवर्क हमारे चैनल को लाइक कीजिए सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए